मैं आपको छोड़ना चाहती हूँ इस बहुत ही जानकार द्रिश्टिकून के साथ, जिसे सद्गुरु जी ने हिजाब के विवाद पर सामने रखा. इस चर्चा को सुने और हमें संदेश भेज कर बताएं कि आप इस मुद्दे के बारे में क्या सोचते हैं. चलिए मैं आप ही चल रहे हिजाब विवाद का उधारन लेती हूँ. ये करनाटक में एक स्कूल से शुरू होता है, पर वही नहीं रुकता. ये फैल जाता है. सुप्रीम कोर्ट में, अलग-अलग अदालतों में एक राश्रिय मुद्दा बन जाता है. और देखे कि कैसे मौहल को खराब किया गया है. लोग कह रहे हैं कि पहले हिजाब, पहले क अब मिट्टी से आता है. तो मिट्टी एक जबरदस्त एक जुट करने वाली शक्ती है. जीवन के उन पहलूओं को देखने के बजाए जो हम सभी को साथ लाते हैं, हम लगातार उन पहलूओं को देख रहे हैं, जो हमें बाटते हैं. मिट्टी सभी के लिए है. इससे कोई परक नहीं पड़ता कि आप कौन है, कौन सा धर्म, कौन सी जाती, कौन सी राश्ट्रियता, कौन सा लिंग, या आप खुद को जो कुछ भी और मानते हैं, आप मिटी से आते हैं, और वापस मिटी में चले जाते हैं, तो ये लोगों को जोडने वाली एक बड़ी शक्ती बन सक लेकिन कई लोगों ने अपनी बेटियों को स्कूल भेजना पन कर दिया है, स्कूल में मुद्दा है सभी के समान होने का, आपकी इस बारे में क्या राय है, क्या स्कूलों में बच्चों को उनके पहनावे के आधार पर अलग करना ठीक है, या एक ऐसा ड्रेस कोड होना जिससे सभी एक से दिखें, आपकी इस बारे में क्या राय है? अगली सांचे में बड़े ना हो, जिसमें पिछली पीड़ी के लोग बड़े हुए, हमारे अंदर एक दूसरे के लिए जो भी पुर्वागरह समस्याएं, नफरतें या प्यार हैं, उसे बच्चों पर थोपने की जरूरत नहीं है, ये बहुत महत्वपून है, इसे कैसे हा हासिल करें, शायद अलग-अलग लोगों के इसे हासिल करने के तरीके अलग-अलग हों, लेकिन ये होना ही चाहिए, अगली पीड़ी को उन चीजों से सीमित नहीं होना चाहिए, जिनसे हम सीमित रहे हैं, उन्हें उन जंजीरों में बंधा नहीं होना चाहिए, जिनसे हम ब ये equation सिर्फ मातापिता के बारे में नहीं है। इसमें पूरे देश की राजनीती शामिल है। ऐसी सीति में आप क्या कर सकते हैं। ऐसा नहीं है। अपना फाइदा देखने वाले लोग मौजूद हैं आपने कहा। हाँ वो बेशक हैं। ऐसा शायद इसलिए लग रहा है क्योंकि आप एक टीवी स्टूडियो में रहती हैं। क्योंकि आप हर समय उन्हीं दृश्यों को देखती रहती हैं। मैं सडक पर चलता हूँ, सडक पर गाड़ी चलाता हूँ, मुझे वो दृश्य नहीं दिखते। जब मैं टीवी चालू करता हूँ, सिर्फ तभी मुझे वो दृश्य दिखते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वे सच नहीं हैं, वो सच हैं। लेकिन वे इतने बड़े नहीं हैं, जितने वे लगते हैं। तो गलती हमारी हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा, वहां हो रही चीजों को दिखाना ही आपका काम है। मैं इसे गलती नहीं कह रहा, यही निउस चैनल का काम है। आप खाली सडक नहीं दिखाएंगे, जहां हर कोई शांती से घूम रहा है, उसका क्या तुक होगा, आप ये दिखाते हैं कि घाओ कहा है, ठीक है, शायद मेरे शरीर पर एक छोटा सा घाओ हो, लेकिन वो पूरा शरीर नहीं है आप ये तर्ग सुनकर क्या करेंगे, जब लोग कहते हैं कि सिख लोगों को पगड़ी पहनने की अनुमती है, आपने भी पहनी है, पता नहीं कि आप इसे पगड़ी कहते हैं या मैं इस तरह स्कूल नहीं गया, चलिए मैं आपको अपना अनुभव बताता हूँ जब मैं चोटा था, तब किसी वजए से सामान्य हिंदू तरीके के हिसाब से किसी मन्दर में मुंडण होने की प्रक्रिया मेरे साथ नहीं हुई तो साड़े तीन साल का होते होते मेरे इतने बड़े घुंगराले बाल थे, ठीक है तो किसी वज़े से मैंने कभी किसी को इसे काटने नहीं दिया तो जब उन्होंने मुझे एक कॉन्वेंट स्कूल में भेजा तो वहाँ उन्होंने जोर दिया कि मुझे इसे काटना ही होगा फिर मैंने कहा मैं स्कूल नहीं जाऊंगा जब मैं बेंच पर ही सो गया, उन्होंने मेरे बाल पूरी तरह काट दिये आपकी मर्जी के खिलाफ? हाँ तो मैंने स्कूल जाने से इंकार कर दिया मैंने स्कूल से बाहर आकर कहा, मैं वहाँ फिर कभी नहीं जाओंगा पर उसके बाद मेरे 16-17 साल के होने तक बाल कटवाना सुभाविक चीज हो गई उसके बाद मैंने फिर से अपने बाल नहीं काटे हैं आप ही आपको ऐसा करने की छूट है, पर क्या आर्टिकल 25 और 19 स्कूलों पर लागू होने चाहिए? वे युरोप के नियमों को भारतिय बच्चों पर लागू कर रहे हैं क्योंकि आज हम भूल गए हैं कि भारत में अगर आप 50 साल पहले पीछे मुड़कर देखें, तो जादातर लड़कों के भी बाल लंबे होते थे तो वे उसे काट कर हमें अंग्रेज बनाना चाहते हैं ठीक है? दुर्भागे से ऐसा ही है उसी जबरदस्ती के कारण आज कई युवा पुरुशों ने अपने चेहरे की पूरी शेविंग कर रखी है क्योंकि वे अंग्रेजों जैसा दिखना चाहते हैं क्योंकि एक आदर्ष पुरुश को वैसा ही दिखना चाहिए, ऐसा नहीं हर पुरुश के लिए ऐसा होना सुभाविक है लेकिन उन्हें लगता है कि ये अजीब है नहीं, वो अजीब है आप नहीं जानते कि आप शेव क्यों कर रहे हैं लोग तर्क दे सकते हैं, पर आप वाकई वज़े नहीं जानते ठीक है, तो उसे छोड़ दें, कोई बात नहीं लेकिन साथ ही किसी भी समाज में ये बहुत-बहुत जरूरी है कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो हमें लगातार उन चीजों को देखना होगा जो हमें साथ लाएंगी ना कि उन चीजों को जो हमें बाटती है मिट्टी वो पहलू है जो हम सभी को जोड़ता है अगर आपको इस जीवन में ये समझ ना आए तो कम से कम दफन होने पर आपको पता है कि वही कीड़े आपको खाते हैं ठीक है?